Hello everyone, welcome to my YouTube channel math with Reena ma'am. आज हमारी Simple Interest की थर्ड और आखिरी क्लास है। आज की क्लास में हमारा Simple Interest खत्म हो जाएगा। कल से हम चक्रवृद्धि ब्याज के क्वेश्चन करेंगे। चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की क्लास। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, हमारा कल के क्लास में जो हमने होमवर्क क्वेश्चन दिया था वो क्वेश्चन है। चलिए देखते हैं ये क्वेश्चन कैसे होगा। दो वर्ष की आर परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से साधारण ब्याज आर होगा। यहाँ पे देखो कितनी राशि पर, यहाँ पे क्या पूछा हमसे, मूलधन पूछा है, समय दे दिया, दर दे दी और ब्याज दे दिया। तो देखो जब मूल ब्याज निकालने का तरीका क्या होता है, सेम मूलधन गुणा दर गुणा समय बटा सौ हमारा होता है ब्याज। तो इस फॉर्मूला में जो जो हमें दे रखा है वो वो पुटअप कर लेंगे। तो यहाँ पे देखो समय दे रखा है और दर दे रखी है, मूलधन हमें दे नहीं रखा। जो चीज़ हमें नहीं दे रखी या तो एज it is लिख लेंगे मूलधन, ठीक है, मूलधन गुणा दो गुणा आर बटा सौ बराबर है कितना है, आर है। तो यहाँ देखो आर से आर हमारा कट जाएगा, दो से कट जाएगा पचास पे, तो यहाँ से मूलधन हमारा क्या आ गया, पचास रुपये, है ना, यही हमसे पूछा था। तो क्या आ जाएगा हमारा सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की क्लास क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, एक ही समय अवधि में कोई धनराशि पाँच परसेंट के ब्याज पर बाईस सौ रुपये और आठ परसेंट के ब्याज पर तेईस सौ बीस रुपये हो जाते हैं। तो यहाँ पे देखो नहीं तो हमें मूलधन दिया, नहीं हमें दिया है समय, हमें सिर्फ दर दी है और मिश्र धन दिया है। तो इन दोनों सिर्फ दो चीज़ों का यूज़ करके हम मूलधन और समय कैसे निकालेंगे इस क्वेश्चन में हम वो चीज़ सीखेंगे। तो यहाँ पे देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, मूलधन को मान लेते हैं पहले तो, क्योंकि हमें चाहिए मूलधन तो समय भी चाहिए, तो समय को भी मान लेंगे टी। तो मूलधन को मान लिया एक्स और समय को मान लिया टी। अब यहाँ से देखो पहले जो मिश्रधन क्या होता है, मूलधन प्लस ब्याज, तो मूलधन हमने माना है एक्स, तो एक्स, एक्स का मूल ब्याज निकालेंगे तो एक्स गुणा दर है पाँच, टी हमने मान लिया, समय मानना है टी बटा सौ बराबर है कितना दे दिया बाईस सौ। जब दर पाँच परसेंट है तो मिश्रधन है बाईस सौ, तो यहाँ से हमारा मिश्रधन क्या आ गया बाईस सौ। ये तो आ गई हमारी फर्स्ट इक्वेशन। ऐसे ही सेम सेकंड इक्वेशन क्या आ जाएगी, जब आठ परसेंट दर हमें मिल रही है तो मिश्रधन कितना है तेईस सौ बीस रुपये। तो सेम हम लिख लेंगे एक्स प्लस एक्स का एक्स गुणा समय गुणा दर है ना बटा सौ, और जो हमारा कितना है तेईस सौ बीस। अब देखो सेकंड इक्वेशन में से पहली इक्वेशन घटा देंगे तो देखो एक्स से हमारा एक्स कट जाएगा, आठ एक्स टी में से पाँच एक्स टी जाएगा तो कितना बच गया थ्री एक्स टी बटा हंड्रेड, जो हमारा कितना आ गया एक सौ बीस के बराबर। तो एक थ्री एक्स टी कितना आ गया बारह हज़ार, है ना। तो एक्स टी की वैल्यू हमारी यहाँ से क्या आ गई चार हज़ार रुपये।
अब ये एक्स टी की वैल्यू हम किसी भी एक इक्वेशन में रख लेंगे तो हमारा मूलधन की वैल्यू आ जाएगी, क्योंकि यहाँ पे क्या है, हमने एक्स माना है मूलधन, तो यहाँ पे रख के देख लेते हैं। एक्स प्लस एक्स टी की वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास, चार हज़ार, चार हज़ार का पाँच परसेंट जो यहाँ पे है, देखो दर कितनी है पाँच परसेंट, और जो कितना हो गया हमारा बाईस सौ, ठीक है। तो अब यहाँ से देखो दो जीरो से कट गई दो जीरो, तो ये कितना आ गया दो सौ, एक्स प्लस दो सौ बराबर है बाईस सौ, तो एक्स की वैल्यू हमारी यहाँ से क्या आ गई दो हज़ार रुपये। अब देखो यहाँ से ब्याज आ गया दो सौ रुपये, मूलधन आ गया दो हज़ार रुपये, समय हमें निकालना है, दर भी है हमारे पास, अब तो कोई दिक्कत है ही नहीं, निकाल लेंगे। तो देखो ब्याज गुणा ब्याज गुणा सौ बटा मूलधन गुणा समय, है ना, यही हमारा ब्याज होता है, दर होती है। हमें क्या निकालना है, सॉरी दर लिख लेंगे, दर नि, समय निकालनी है तो दर लिख लेंगे, दर निकालनी होती तो समय लिख लेंगे, ठीक है। समय हमारा ये आ गया, दर दे रखी है हमारे यहाँ पे, तो ब्याज कितना है दो सौ रुपये गुणा सौ, मूलधन हमारा क्या आ गया दो हज़ार रुपये गुणा दर कितनी है पाँच परसेंट, है ना। सोल्व करेंगे, दो जीरो से कट गई दो जीरो, एक जीरो से हमारी कट गई एक जीरो, पाँच से कट गया चार पे, दो से कट गया दो पे, तो हमारा समय यहाँ से क्या आ गया दो वर्ष, जो हमारा है फर्स्ट ऑप्शन में, तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन यहाँ से सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो, एक साहूकार दस परसेंट साधारण ब्याज की दर से कोई धन उधार देता है, हालांकि वह एक वर्ष के लिए धन उधार देता है तो ब्याज अग्रिम रूप से लेता है। यहाँ पे अग्रिम रूप से लेता है क्या, क्या मतलब हो गया कि जैसे मान लो उसने सौ रुपये दिए अगले बंदे को, हमने मान लिया मूलधन उसने उधार पैसे दिए हैं सौ रुपये, और इस पे इसने क्या बोला है कि वह दस परसेंट ब्याज लेगा, तो दर यहाँ से क्या आ गई दस परसेंट। लेकिन इसने क्या बोला कि जो ब्याज है वो एडवांस में लेगा, तो एडवांस में लेगा तो सौ का दस परसेंट कितना होता है दस रुपये, है ना। तो उसने क्या किया सौ रुपये उस बंदे को दे दिए, लेकिन क्या बोला कि जो ब्याज तुम्हारा बनता है वो मुझे एडवांस में चाहिए। एडवांस में चाहिए का मतलब हो गया कि तू दस रुपया मेरे को अभी वापस दे दे। तो उसने दस रुपये अभी वापस दे दिए, तो उसने मूलधन तो कितना दिया, देखो लेन देन भले ही सौ रुपये पहले दिए लेकिन वापस दस रुपये ले लिए, तो रुपये तो दिए नब्बे, है ना। और जब उसने जब उसका ब्याज जुड़ जाएगा दस परसेंट और, तो जब वो वापस दे के जाएगा तो सौ रुपये दे के जाएगा, क्योंकि ब्याज के हिसाब से सौ रुपये का दस परसेंट दस रुपये बनता है। जो उसको लास्ट में टोटल रुपये देने थे मूलधन प्लस ब्याज, वो एक सौ दस रुपये देने थे, है ना। लेकिन यहाँ पे दस रुपये उसने पहले ही दे दिए, जब वो दे के जाएगा तो सौ रुपये दे के जाएगा, यहाँ पे एक चीज़ समझो, यहाँ पे देखो किसी को हमने पैसे देने हैं, सौ रुपये हमने उसको देने हैं, हमने बोला कि हमें दस परसेंट ब्याज दर चाहिए, दस परसेंट ब्याज दर चाहिए, इसका मतलब क्या है कि जब वो हिसाब करता तो वो हमें एक सौ दस रुपये देता है ना। लेकिन हमने क्या चतुराई करी यहाँ पे, हमने क्या किया कि हमने बोला कि हम ब्याज एडवांस में लेंगे आपसे, कि क्या पता ब्याज बाद में दो नहीं दो, तो हमने ब्याज एडवांस में ही ले लिया, यानी कि उसको सौ रुपये देने की बजाय उससे दस रुपये वापस ले लिए, जो ब्याज के दस रुपये बनने थे लास्ट में, तो हमने उसको सिर्फ नब्बे रुपये ही दिए। यहाँ पे नब्बे रुपये दिए, इसका मतलब उस हमने ब्याज दिए नब्बे रुपये, और जब वो वापस दे के गया तो सौ रुपये तो उसको देने ही है, है ना, ब्याज के जोड़ के। तो यहाँ पे क्या हुआ कि दस परसेंट ब्याज दर हमने सिर्फ नब्बे रुपये पे ही कमा ली, ठीक है। अग्रिम ब्याज लेने का मतलब यही होता है। तो अब देखो, अब देखो यहाँ पे दस रुपये ब्याज कमाए कितने रुपए पे, नब्बे रुपये पे। यहाँ पे हमने उसको सिर्फ नब्बे रुपये ही उधार दिए हैं, ठीक है। तो दस बटा नब्बे गुणा सौ, ये हमें ब्याज मिला है यहाँ पे, तो सौ बटा नौ, ठीक है, नौ एक कम नौ, नौ एक कम नौ, सही एक बटा नौ, जो हमारा हो गया ग्यारह से पॉइंट ग्यारह ग्यारह, ठीक है। यहाँ पे जो ओरिजिनल उसका परसेंटेज आ गया, ब्याज की जो दर उसने ले ली वो ग्यारह पॉइंट ग्यारह परसेंट ली है। दस परसेंट का नाम लेकर उसने यहाँ पे ग्यारह सही एक बटा नौ परसेंट ब्याज कमाया है वहाँ से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर थ्री। थ्री, एक राशि पर दस परसेंट दस वर्ष का साधारण ब्याज इकतीस से तीस रुपये है। यदि पाँच वर्ष बाद मूलधन पाँच गुना हो जाता है तो दस वर्ष बाद कुल कितना ब्याज प्राप्त होगा। तो यहाँ पे देखो क्या दिया है, दस वर्ष का साधारण ब्याज दे दिया, दस वर्ष का साधारण ब्याज कितना दे दिया, इकतीस सौ तीस रुपये दे दिया। तो एक वर्ष का साधारण ब्याज क्या हो जाएगा, तीन सौ तेरह रुपये। तो अब यहाँ से देखो पाँच वर्ष तक तो उसको सेम ब्याज ही मिला है। ये देखो यदि पाँच वर्ष बाद मूलधन पाँच गुणा हुआ है तो तब तक तो उसको ब्याज सेम मिलेगा, तो ब्याज सेम मिलेगा तो पाँच वर्ष तक तो उसको ब्याज मिला है सेम, है ना। आगे क्या बोला, ये वाला ब्याज तो हो गया उसका, यहाँ पे कितना हो गया, पाँच तिया पंद्रह, एक पाँच एकम पाँच और एक छः, पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह सौ पैंसठ रुपये तो उसने यहाँ से पाँच वर्ष तक कमाए हैं ब्याज। उसके बाद क्या हुआ कि मूलधन पाँच गुणा हो गया, मूलधन पाँच गुणा हुआ है तो हमें ब्याज भी पाँच गुणा मिलेगा, सीधा सीधा मल्टीप्लाई होता है ना। तो यहाँ से मूलधन पाँच गुणा, ब्याज पाँच गुणा मिलेगा तो तीन सौ तेरह का पाँच गुणा मिलेगा, यानी कि जो पंद्रह सौ पैंसठ उसको पाँच साल में मिले हैं वो उसको एक साल में मिलेंगे, है ना। तो यहाँ पे देखो पाँच साल और बच गए, क्योंकि दस साल बाद का कुल ब्याज पूछा है हमसे, तो पाँच साल का ब्याज तो हमारा आ गया ही है, और पाँच साल का ब्याज आ गया कि पाँच साल तक कितना ब्याज मिलेगा, प्रत्येक वर्ष पंद्रह सौ पैंसठ, तो पाँच साल तक गुणा पाँच, या फिर सीधा छः से गुणा कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पे ये पंद्रह सौ पैंसठ इसमें हमने और ऐड करना है, तो सीधा छः से गुणा कर लेंगे इस चीज़ को। समझे इस चीज़ को कि ये कहाँ से आया। जब मूलधन पाँच गुणा होगा तो ब्याज भी हमें पाँच गुणा ही मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो पाँच वर्ष तक तो सेम ब्याज दर से ब्याज मिला है, तो पाँच साल तक तो हमें पंद्रह सौ पैंसठ रुपये ही मिले हैं, अगले पाँच साल हमें पाँच गुणा ब्याज मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे सीधा इसको छः से गुणा करेंगे, छः पंजे तीस, तीन छः छः छत्तीस और तीन उनतालीस, तीन पंद्रह छिक्के नब्बे और तीन तिरानवे। तो यहाँ से ब्याज टो, टोटल ब्याज हमारा कितना आ गया, तिरानवे नब्बे रुपये, तो हमारा है थर्ड ऑप्शन में, ठीक है। जब भी हमें ऐसे क्वेश्चन मिले तो ऐसे कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर, किसी विशेष राशि पर दो सही एक बटा चार वर्ष के अंत तक दो सही दो बटा तीन परसेंट वार्षिक दर से छूट अठहत्तर रुपये है। तो यहाँ पे देखो दो सही एक बटा चार का मतलब नौ बटा चार वर्ष, और दर कितनी मिल रही है प्रत्येक वर्ष के हिसाब से दो सही दो बटा तीन यानी कि तीन दूनी छः और दो आठ बटा तीन परसेंट। तो टोटल ब्याज हमें कितना परसेंट मिलेगा, इतना परसेंट, जो हमारा देखो चार से कट गया दो पे, तीन से कट गया तीन पे, तो हमें टोटल जो ब्याज है वो कितना मिलेगा, छः परसेंट, ठीक है। यहाँ से छः परसेंट हमें कितने रुपए के बराबर दे दिया, ये अठहत्तर रुपये के बराबर। देखो छूट यानी कि ब्याज ही होता है, ठीक है। यहाँ पे छूट है कितनी, अठहत्तर रुपये, तो परसेंटेज में छूट छः परसेंट, रुपयों में अठहत्तर, एक परसेंट के बदले बटा छः, और मूलधन तो हमेशा हंड्रेड परसेंट ही होता है, तो छः कम छः, छः तिया अठारह, तो कितना आ गया तेरह सौ रुपये। तो यहाँ से मूलधन कितना आ गया तेरह सौ रुपये, जो हमारा है सेकंड ऑप्शन में। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, एक व्यक्ति ने दस वर्षों में पिचानवे सौ रुपये के मूलधन पर एक सौ तीस परसेंट साधारण ब्याज प्राप्त किया, ब्याज की दर बताओ। यहाँ पे देखो पिचानवे सौ रुपये का तो कोई रोल है नहीं यहाँ पे, क्योंकि हमें सीधा सीधा दिख रहा है कि दस वर्ष में एक सौ तीस परसेंट ब्याज कमाया, तो एक, एक वर्ष में कितना ब्याज कमाएगा, एक सौ तीस बटा दस। दस वर्ष में एक सौ तीस परसेंट कमाया तो एक वर्ष में सीधा सीधा अंडरस्टूड है कि एक सौ तीस बटा दस कमाएगा, तो एक साल की दर कितनी हो जाएगी, तेरह परसेंट। यहाँ से हमारा आंसर आ गया सेकंड ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, question number six. Question number six, एक आदमी कुछ राशि पाँच परसेंट वार्षिक ब्याज से और अन्य राशि नौ परसेंट वार्षिक ब्याज से निवेश करता है। यदि पहली राशि का दो बटा तीन दूसरी राशि के चार बटा पाँच भाग के बराबर है तो दो वर्ष का कुल ब्याज दो हजार सत्तर रुपये प्राप्त होता है। कुल निवेशित राशि ज्ञात करो। तो यहाँ पे देखो सबसे पहले तो जो राशियों का अनुपात निकालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो पहली राशि मान लेते हैं एक्स, तो एक्स का दो बटा तीन बराबर है वाई का कितना, चार बटे पाँच के बराबर दे दिया। तो एक्स बटा वाई हमारे पास क्या आ जाएगा, चार बटा पाँच गुणा तीन बटा दो, पलट के गुणा कर देंगे, दो से कट गया दो पे, तो ये कितना आ गया छः बटा पाँच, यानी कि एक्स की वैल्यू आ गई छः और वाई की वैल्यू आ गई पाँच। अब देखो एक्स पे ब्याज कमाया पाँच परसेंट, तो छः का पाँच परसेंट प्लस वाई पे ब्याज कितना कमाया है नौ परसेंट, तो यहाँ पे देखो पाँच का नौ परसेंट टोटल कितना दे दिया, ये देखो यहाँ पे ब्याज कितना है दो वर्ष का, और ये ब्याज हमने क्या लिया है एक वर्ष का, तो यहाँ पे एक वर्ष का ब्याज लिख लेंगे, तो एक हज़ार पैंतीस आ गया हमारा एक वर्ष का ब्याज। अब देखो यहाँ से कितना आ गया पिचहत्तर बटा सौ बराबर है कितना एक हज़ार पैंतीस के बराबर। अब देखो एक किसके बराबर, पलट के गुणा करेंगे तो सौ ऊपर चला जाएगा, पिचहत्तर नीचे आ जाएगा। अब देखो कुल राशि हमारे अनुपात में कितनी है ग्यारह, हमने यहाँ पे कुल निवेशित राशि ही निकालनी है। अगर ये पूछ लेता कि पहली राशि कितनी है तो हम छः से गुणा कर देते, दूसरी राशि पूछते तो पाँच से गुणा कर देते, लेकिन अब क्या पूछे कुल निवेशित राशि ज्ञात करो, तो कुल निवेशित राशि तो छः प्लस पाँच कितनी है ग्यारह, तो ग्यारह से गुणा इसको और कर देंगे। तो अब देखो पच्चीस तिया पिचहत्तर, पच्चीस चौके सौ, तीन से काटेंगे तीन तिया नौ, तीन चौके बारह, तीन पंजे पंद्रह, तो अब यहाँ से देखो तीन सौ पैंतालीस गुणा चार गुणा ग्यारह, चार पंजे बीस, दो चार चौके सोलह और दो अठारह, एक चार तीन बारह और एक तेरह, तेरह सौ अस्सी गुणा ग्यारह, गुणा करेंगे तो ग्यारह से जीरो पे ग्यारह अट्ठे अट्ठासी आठ, ग्यारह तिया तैंतीस और आठ कितना हो जाएगा, ग्यारह तिया तैंतीस और आठ इकतालीस, चार ग्यारह एकम ग्यारह और चार पंद्रह, तो यहाँ से कितना आ गया पंद्रह एक सौ अस्सी आ गया हमारा यहाँ से आंसर, जो है हमारे थर्ड ऑप्शन में, ठीक है। जो क्वेश्चन में दिया है साथ साथ लिखते जाएंगे, आंसर तो हमारा अपने आप ही आ जाएगा, ठीक है। जो जैसे दे रखा है क्वेश्चन में सेम नोट करते जाएंगे साथ साथ। क्वेश्चन नंबर आठ, अंकुर ने आठ परसेंट साधारण ब्याज की दर से कुछ राशि मेघा से उधार ली, उससे दुगुनी राशि उसने नौ परसेंट के साधारण ब्याज पर रीना से उधार ली। वह कुछ धनराशि और मिलाकर उसे शालिनी को दस परसेंट साधारण ब्याज की दर से उधार देता है। वर्ष के अंत में अंकुर को चौदह सौ रुपये का लाभ होता है। यहाँ पे देखो अंकुर का लाभ दिया है, ठीक है। यदि अंकुर को चालीस हजार शालिनी को उधार देता है, यानी क्या दे दिया अंकुर ने शालिनी को कितने पैसे दिए चालीस हजार, किस रेट पे दस परसेंट पे, तो शालिनी से अंकुर को कितने रुपए मिले चालीस हजार का दस परसेंट मिला है, तो शालिनी से अंकुर को कितने रुपए मिले हैं? चार हजार रुपये। लेकिन उसके पास बचत कितनी हुई है? चौदह सौ रुपये की। तो ये जो बाकी के पैसे हैं ये कहाँ गए? ये पैसे गए यहाँ के इंटरेस्ट पे, जो उसने किसी और से पैसे उधार लिए थे उस पे। तो यहाँ पे देखो खुद का लाभ कितना, चौदह सौ रुपये। तो कितना ब्याज दे दिया उसने शालिनी और रीना को, सॉरी मेघा और रीना को छब्बीस सौ रुपये। अब यहाँ से देखो मेघा से मान लो पैसे लिए उसने सौ रुपये उधार लिए, ठीक है, मेघा से सौ रुपये उधार लिए तो आठ परसेंट के हिसाब से उसको कितने रुपए देने थे? आठ रुपये, है ना, ये देना था मेघा को, ठीक है। तो रीना से तो डबल पैसे लिए हैं, देखो यहाँ पे लिख रखा है दुगुनी धनराशि, तो रीना से लिए हैं दो सौ रुपये और ब्याज कितना परसेंट पे? नौ परसेंट पे। तो दो सौ का नौ परसेंट निकालेंगे तो कितना आ जाएगा? अठारह रुपये। तो टोटल ब्याज के यहाँ से हमारे कितने बन गए? छब्बीस रुपये। वैसे दिए कितने हैं? छब्बीस सौ रुपये। तो एक अनुपात की वैल्यू यहाँ से कितनी आ गई? सौ रुपये। तो अब देखो यहाँ से अनुपात में रीना से उधार राशि कितनी ली थी? दो सौ रुपये और एक अनुपात की वैल्यू सौ रुपये। और यहाँ से क्या पूछा है? रीना से उधार लिया गया धन, तो यहाँ से रीना से उधार लिया गया धन कितना आ गया? दो सौ गुणा सौ, कितना आ गया? बीस हजार रुपये। ठीक है, यहाँ से हमारा आंसर आ गया बीस हजार रुपये, जो हमारा है फोर्थ ऑप्शन में। क्वेश्चन नंबर आठ, यदि ब्याज की दर को दो परसेंट बढ़ा दिया जाए तो किसी राशि से प्राप्त ब्याज एक सौ आठ रुपये अधिक हो जाता है। यदि समय अवधि को दो वर्ष बढ़ा दिया जाए तो उसी धनराशि पर प्राप्त ब्याज एक सौ अस्सी रुपये हो जाता है। तो मूलधन ज्ञात करो। एक चीज बताओ, यहाँ पे क्या हमें डाटा सफिशिएंट दिया है? कैसे करके देखो, यहाँ पे ब्याज कितना दे दिया है? एक सौ आठ रुपया अधिक, दो परसेंट की बढ़ोतरी पे। तो यहाँ से तो देखो क्या पता निकाल भी ले कि दो परसेंट के बदले बदले ब्याज कितना अधिक मिला, एक सौ आठ रुपये। एक परसेंट बढ़ाते तो कितना मिलता बटा दो, कितना हो जाता चौवन रुपये, है ना, निकाल लेंगे। लेकिन अब आगे क्या दे दिया, यदि समय अवधि को दो वर्ष बढ़ा दिया, तो पहले तो हमें समय दिया ही नहीं है कुछ भी, समय कहाँ दे रखा है, कहीं दे ही नहीं रखा, तो समय किस में बढ़ाएं, कैसे बढ़ाएं, तो यहाँ से कैसे ब्याज निकलेगा हमारा, ठीक है। तो ये हमारा जो है डाटा is not sufficient, हमारा आंसर आ जाएगा यहाँ से, ठीक है, डाटा हमें सुफिशिएंट नहीं दिया है। क्वेश्चन नंबर नौ, बारह वर्ष में साधारण ब्याज की राशि पंद्रह सौ हो जाती है। यहाँ पे क्या दिया है, साधारण ब्याज की राशि, समय दे दिया बारह वर्ष, साधारण ब्याज की राशि क्या होगी, साधारण ब्याज की राशि क्या होगी, तो यहाँ पे साधारण ब्याज ही दिया है और साधारण ब्याज ही हमसे पूछा है। यदि प्रारंभिक धनराशि में चार साल के लिए क्रमशः दस परसेंट और पच्चीस परसेंट की वृद्धि होती है, इसका यहाँ पे कहने का मतलब क्या है कि देखो यहाँ से बारह वर्ष का साधारण ब्याज कितना है? पंद्रह सौ रुपये। प्रत्येक चार साल में राशि चेंज हो रही है तो चार चार साल के हिसाब से लिख लेते हैं ब्याज, है ना। पहले चार साल में कितना मिलेगा, दूसरे चार साल में कितना मिलेगा और तीसरे चार साल में कितना मिलेगा। तो यहाँ पे देखो पहले साल में कुछ बढ़ोतरी हुई नहीं है, यहाँ पे ब्याज कितना पाँच सौ, यहाँ पे भी ब्याज पाँच सौ और यहाँ पे भी ब्याज पाँच सौ, तीनों को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा पंद्रह सौ रुपये, है ना। अगर कुछ बढ़ोतरी नहीं होती तो हमें चार साल में, पहले चार साल में भी ये ब्याज मिलता, ये मिलता और ये मिलता। लेकिन अब क्या बोला है कि चार साल के लिए क्रमशः दस परसेंट और पच्चीस परसेंट की वृद्धि हो गई प्रारंभिक दर राशि में, यानी कि मूलधन में। तो पीछे मैंने क्वेश्चन में क्या बताया, अगर जितनी मूलधन में बढ़ोतरी होगी उतनी ही बढ़ोतरी हमारे ब्याज में होगी, है ना। सेम बताया है कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है हमारा ब्याज और मूलधन। तो अब यहाँ पे देखो पहले साल में तो कुछ बढ़ोतरी नहीं हुई, अगले साल में कितनी बढ़ोतरी हुई, दस परसेंट की बढ़ोतरी। तो पाँच सौ का दस परसेंट की बढ़ोतरी हुई तो पचास रुपए की बढ़ोतरी हो गई। अगले पाँच साल में, चार साल में कितनी बढ़ोतरी हुई, पच्चीस परसेंट की बढ़ोतरी, तो पाँच सौ का पच्चीस परसेंट, दो जीरो से कट गया, तो यहाँ से कितनी बढ़ोतरी हुई, एक सौ पच्चीस रुपये की बढ़ोतरी। तो टोटल ब्याज में बढ़ोतरी कितनी होगी, एक सौ पिचहत्तर रुपये की। तो पंद्रह सौ ब्याज हमें पहले से मिल रहा था, एक सौ पिचहत्तर रुपये की बढ़ोतरी हमारी होगी यहाँ से। तो टोटल ब्याज अब हमें कितना मिलेगा, पंद्रह सौ प्लस एक सौ पिचहत्तर, जो हमारा होता है सोलह सौ पिचहत्तर रुपये, ठीक है। जो मूलधन में वृद्धि होती है वही सेम इतने ही परसेंट की वृद्धि हमारे मूलधन में भी होती है। मूलधन और जो ब्याज होता है वो हमारा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। अगर मूलधन में भाग में कम, जैसे मान लो मूलधन बोल दिया कि मूलधन आधा हो गया तो हमारा ब्याज भी आधा हो जाएगा। मूलधन दो गुना हुआ तो ब्याज दो गुना हो जाएगा, मूलधन चार गुना हुआ तो ब्याज भी चार गुना हो जाएगा, ठीक है। इस क्वेश्चन को करवाने का यही था कि जो मूलधन होता है और जो ब्याज होता है वो सेम दर से, सेम इंटरेस्ट से बढ़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हमारा आंसर आ गया सेकंड ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर दस, एसबीआई और पीएनबी में साधारण ब्याज की दर से सात अनुपात आठ में है। देखो साधारण ब्याज की दर क्या दे दी, सात अनुपात आठ में। यदि एक व्यक्ति कुछ धन दोनों बैंकों में दो वर्ष के लिए निवेश करता है, तो यहाँ पे देखो एसबीआई और पीएनबी है ना, दो बैंक दे दिए, एक में दर कितनी मिल रही है सात परसेंट और दूसरे में ब्याज आठ परसेंट, दोनों में ही समय कितना दो वर्ष, तो यहाँ से ब्याज कितना मिलेगा दो साल का और गुणा दो, तो यहाँ से ब्याज कितना मिलेगा चौदह परसेंट और यहाँ से ब्याज कितना मिलेगा सोलह परसेंट।
अब आगे देखो, दो वर्ष में बराबर धन प्राप्त होता है, यानी कि x का चौदह परसेंट बराबर है y का सोलह परसेंट, क्योंकि दोनों से हमें ब्याज जो है सेम प्राप्त हुआ है। तो अब यहाँ से देखो x बटा y हमारा सेम वही क्या आ जाएगा, दो से काटेंगे सात पे, दो से काटेंगे आठ पे, तो ये कितना आ जाएगा आठ बटा सात, यानी कि x की वैल्यू आ गई आठ, y की वैल्यू आ गई सात, तो हमारा हो जाएगा थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, जो सवाल में दे रखा है वैसे वैसे करते जाएंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, निर्मल ने अपनी पंद्रह आठ सौ साठ रुपये की धनराशि अपनी तीनों पुत्रियों पूनम, रीना और सिन्हा के नाम पर इस प्रकार निवेशित की कि उन्हें क्रमशः दो वर्ष, तीन वर्ष और चार वर्ष में समान ब्याज प्राप्त हुआ। यदि साधारण ब्याज की दर पाँच परसेंट है, तो यहाँ पे देखो पूनम को धन दिया है, रीना को दिया है और सिन्हा को दिया है। ठीक है, राशि हम बाद में देखेंगे, जो हमें परसेंटेज में धन दिया है और कितने साल के लिए दिया है वो देख लेते हैं। पहले देखो दो वर्ष, पूनम की जो धनराशि है वो दो वर्ष के लिए जमा है, रीना की है तीन वर्ष के लिए और सिन्हा की है चार वर्ष के लिए। तीनों को ही जो ब्याज की दर है वो पाँच परसेंट मिल रही है, तो पाँच परसेंट, ये भी पाँच परसेंट और ये भी पाँच परसेंट। तो एक चीज़ देखो यहाँ से, सबको ब्याज समान प्राप्त हुआ है, है ना। यहाँ पे क्या बोला, समान ब्याज प्राप्त हुआ है सबको। तो देखो पूनम का दस परसेंट, रीना का पंद्रह परसेंट और सिन्हा का बीस परसेंट बराबर है। तो यहाँ से पाँच से देखो तीनों में पाँच है तो कट जाएगा, अनुपात में लेके आएंगे वैल्यू को, कि अनुपात में ही हमसे पूछी है। तो पूनम का दो अनुपात, रीना का तीन अनुपात और सिन्हा का चार अनुपात बराबर है। तो ऐसे में क्या करते हैं, तीनों का लेते हैं एलसीएम, तो दो तीन और चार का एलसीएम कितना, बारह। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, तीन अनुपात चार अनुपात, सॉरी छः अनुपात चार अनुपात तीन हमारा आ जाएगा धनराशि का अनुपात। ठीक है, जब हमें ब्याज का अनुपात दे रखा हो, धनराशि का अनुपात निकालना हो तो क्या करेंगे, जो धनराशियां दे रखी हैं, अगर यहाँ पे दो होते तो सीधी सीधी संख्याएं पलट जाती। ठीक है, तीन दे रखा हो तो क्या करेंगे, एलसीएम ले लेंगे तीनों संख्याओं का, तीनों संख्याओं का एलसीएम लेंगे, इन सारी चीज़ों को उससे डिवाइड कर देंगे तो हमारा ओरिजिनल अनुपात आ जाएगा मूलधन का। ठीक है, धनराशि का ही अनुपात हमसे पूछा है, जो हमारा सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह, क्वेश्चन नंबर बारह, अमित ने पच्चीस हजार रुपये की धनराशि दो व्यक्तियों को साधारण ब्याज की दर से उधार दिया। साधारण ब्याज की दर क्रमशः बारह परसेंट और नौ परसेंट है। पहले व्यक्ति द्वारा चार वर्ष में दिया गया ब्याज दूसरे व्यक्ति द्वारा तीन वर्ष में दिए गए ब्याज के बराबर है, तो पहले व्यक्ति को उधार दी गई धनराशि बताइए। यह क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है, इस क्वेश्चन को आप खुद करके देखिए और इसका आंसर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। अगर आपको आज की क्लास पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। Thanks for watching.